अनेक अनेक शुबकामनाएं आज के ही दिन हमें मेजर ध्यांचन के रूप में एक महान स्पोर्ट्स पर्सन मिले थे अपनी फिट्नेस, स्टेमिना और होकी स्ट्रीक से दुनिया को उन्होंने मंत्र मुग्द कर दिया था ऐसे मेजर ध्यांचन जी को मैं आज आदर पुर्वक नमन करता हूँ आज के दिन फिट इंडिया मुवमेंट ऐसा इनिशेटिव लाउंच करने के लिए एक हेल्दी इंडिया की दिशाने एक महत्वपुर्ट कदम और इस कंसेप्ट से मुवमेंट के लिए मैं खेल मंत्रावे को युवा विभाग को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ यहां जो आज प्रस्तूति हुई इस प्रस्तूति में हर पल फिटनेश न का कोई न कोई मैसेज था परंपराओं का स्मरण कराते हुए सहज रुप से हम अपने आपको फिट कैसे रखते हैं रख सकते हैं बहुत उत्तम तरीके से इस चीजों को प्रस्तूत किया और यह चीजे इतने बढ़िया धंग से प्रस्तूत हुई है कि मुझे मेरे भाशन की कोई जरूरत नहीं लगती है यहां प्रस्तूति में जितनी बाते बताई गई है उसी को अगर हम गांठ बान ले और एकाद दो एकाद दो को जिंदिकी का हिस्सा बना ले मैं नहीं मानता हूं कि विट्नेस के लिए मुझे कोई उपदेश देने की आवश्यक्ता पड़ेगी इस उत्तम कारिय रचना के लिए इस उत्तम प्रखार के प्रस्तूति के लिए जिन्होंने इसको कंसेप्चुलाइज किया होगा जिन्होंने इसमें नए नए रंग रूप भरे होंगे और जिन्होंने परिश्रम करके इसको प्रस्तुत किया है आप सभी बहुत बहुत अभिनंदन के अधिकारी हैं मैं भविश्च जब मैं चाहूंगा कि इसी मैंसे एक अच्छा प्रोफेशनल वीडियो बना करके सभी स्कूल कॉलेजिज में दिखाये जाएं ताकि सहज रुप से क्योंकि एक जन अंदोलन बनना चाहिए साथियों आज का ये दिन हमारे उन युवा खिलाडियों को बधाई देने का भी है जो निरंतर दुनिया के मंच पर तिरंगे की शान को नई बुलंदी दे रहेंगे बैडमिंटन हो टेनीज हो अथलेटिक्स हो बॉक्सिंग हो कुस्ति हो या फिर दूसरे खेल हमारे खिलाडी हमारी उम्मीदों और आकांख्षाओं को नए पंख लगा रहे हैं उनका जीता हुआ मेडल उनके तप और तपस्या का प्रणाम तो है ही ये नए भारत के नए जोश और नए आत्मविश्वास का भी पैमाना है मुझे खुशी है कि बीते पांच वर्षों में भारत के स्पॉर्ट के लिए बहतर माहुल बनाने के जो प्रयास हुए है उसका लाप आज हमें दिखाई दे रहा है साथियों स्पॉर्ट का सीधा नाता है फिटनेस से लेकिन आज जिस फिट इंडिया मूमेंट की शुरुवात भी है उसका विस्तार स्पॉर्ट से भी बढ़कर के आगे जाने का है फिटनेश एक शब्द नहीं है बलकि स्वस्थ और सम्रुद्ध जीवन की एक जरूरी शर्प है हमारी संस्कृति बैतो हमें सांसे ही फिटनेश पर बहुत जादा जोड दिया गया है किसी बिमारी के बाद परहेट से हमने जादा बहतर स्वास्त के लिए किये जाने वाले उपायों को प्राथिक्ता दी है उसको स्रेष्ट माना है फिटनेश हमारे जीवन का सहज हिस्सा रही है और हमारे यहां तो हमारे पुर्वजों ने हमारे सांस्त्रों ने बार-बार कहा है वायामात लबते स्वाथ्यम दिरगाईशं बलं सुखं आरोग्यं परमंभाग्यं स्वाथ्यं सरवार्त साधनं यानि व्यायाम से ही स्वास लंबियायू शक्ति और सुख की प्राप्ति होती है निरोगी होना परम्भाग्य है और स्वाथ्य से अन्य सभी कार्य सिद्ध होते हैं लेकिन समय रहते रहते परिभाशा है बदल गई पहले हमें सिखाया जाता था हमें सुनने को मिलता था कि स्वास्थ से ही सभी कार्य सिद्ध होते हैं अब सुनने को मिलता है स्वार्थ से ही सभी कार्य सिद्ध होते हैं और इसलिए ये स्वार्थ भाव को स्वास्थ भाव तक फिर से वापिस ले जाने का एक सामोही प्रयास आवश्चर हो गया है साथ्वा मैं जानता हूँ कि कुछ लोग ये सोच रहे होंगे फिट्नेस जरूरी है ये तो हमें भी पता है फिर आचानक इस तरह की मूवमेंट की जरूरत क्या है साथियों जरूरत है और आज शायद बहुत ज़्यादा जरूरत है फिट्नेस हमारे जीवन के तोर तरीकों हमारे रहें सेहन का अभिन अंग रहा है लेकिन ये भी सच है कि समय के साथ फिट्नेस को लेकर हमारे समाज जीवन में हमारी सोचाइटी में एक उदासिन ता आ गई समय कैसे बढ़ला है उसका एक उधान में आपको देता है कुछ दशक तक पहले तक एक सामान ये व्यक्ति एक दिन में आर्दस किलोमेटर पैदल चल लेता था कुछ एक गंटे पर साइकल चला लेता था कभी बस पकड़े के लिए भागता था याने जीवन में शार्री गतिविती सहज हुआ करती थी फिर दीरे दीरे टेकनोलोजी बड़ली आदुनिक साधन आए और व्यक्ति का पैदल चलना कम हो गया फिजिकल एक्टिविटी कम हो गई और अब सिची क्या है टेकनोलोजी ने हमारी ये हालत कर दी है कि हम चलते कम है और वही टेकनोलोजी हमें गिन गिन के बताती है कि आज आप इतने स्टैप्स चले अभी पांच हजार स्टैप्स नहीं हुए दो हजार स्टैप्स नहीं हुए और हम मुबाइल पर देख रहते हैं यहां मोजो आप बसे कितने लोग यह पांच इजार दसेजार स्टैप्स वाला काप करते हैं कई लोग होगे जन्हों इस प्रकार की बहुत पहनी होगी यह मुबाइल पर एप डाल के रखी होगी मुबाइल पर चेक करते रहते हैं कि आज कितने स्टैप्स हुए साथ कि आप पैसे बहुत से लोग सजग है सतर्क है लेकिन देश में बहुत बड़ी संगय ऐसे लोगों की भी है जो अपनी डेली लाइफ में इतना मश्गूल है कि अपनी फिटनेस पर ध्यानी नहीं दे प इन में से कुछ लोग तो और भी विशेष हैं और मैं आपने देखा होगा कुछ चीजें फैशन स्ट्रेट्मेंट हो जाती है और इसलिए फिटनेस की जड़ा बात करना दोस्तों में बोजन के टेबल पर बैठे हैं भरपूर खा रहे हैं आवस्तक्ता से डबल खा चुके हैं और बड़े आराम से डायटिंग की चर्चा करते हैं महिने में कम से कम दस दिन आपको अनुभव होता होगा कि आप डाइनिंग टेपल पर बैटे हैं भरपूर खा रहे हैं और बड़े मज़े से डाइटिंग पर बढ़िया बढ़िया उफदेश दे रहे हैं याने यह लोग जोश में आकर बातें भी करते हैं और इसे जुड़े फिरिकते रहते हैं और उनको ध्यान में रहता है कोई नया गैजेट होगा साथ मेरे फिटनेस ठीक हो जाएगा और आपने देखा होगा घर में तो बहुत बड़ा जीम होगा फिटनेस के लिए सब कुछ होगा लेकिन उसकी सभाई के लिए भी नोकर रखना पड़ता है क्योंकि कभी धाते नहीं है और कुछ दिन बाद वो समान घर के सबसे किनारे वाले कमरे में रख दिये जाता है कि लोग मुबाइल पर फिटनेस वाले एप भी डाउनलोड करने रहे हैं और सबसे आगे होते हैं लेकिन कुछ दिन बाद उस एप को कभी देखते भी नहीं है यानि धाग के तिल पाथ मरा जन्म गुजरात में हुआ मारी आँ गुजरात में एक जोतिंद्र भाई दवे करके बहुती उत्तम प्रकार के हाश्य लेखत थे जंग लिखते थे और बड़ा इंट्रेसिंग लिखते थे और जादा तर वो अपने खुद पर व्यंग करते थे अजा उनका शरीर का वो वर्णन करते थे वो कहते थे मैं कहीं खड़ा रहता हूं दिवार के पास खड़ा हूं तो लोगों को लगता था कि हेंग यर पर कुछ कपड़े टिंगे हुए हैं और वो इतने जुबले थे कि ऐसा लगता था जादे हेंग पर कपड़े पढ़ते हैं तो लोग मुझे मानते थे साथ मैं हिंसा कर बैटूंगा मार दूंगा लोग मुझे पूछते हैं पथर लेकि क्यों चलते हैं इतने सारे तो इसलिए ज़रा वेड़ा लिखते थे वह एक बार किसे ने उनको कहा कि पथर पथर लेकर के घुमने के बजाएं आप ज़रा व्यायम करते रहाये है क्यों एक किटन्प ना करना चाहिheres का बॉले बस पसीनहा हो जाए इतना तो शुरू करो पहले साल। एक अग्धिकल से जाऊंगा तो दूसरी मं देढ मैं वैब जो कुस्तिवाज होते हैं वो लोग अगाड़े में अपनी कुस्ति कर रहे थे बोले जाकर के मैं देखने लगा और देखते ही मैंने पसेना छूट गया तो मुझे लगा मेरी एक्सरसाइज हो गई याने यह बात हसी की जरूर है मजाग अपनी जगह है लेकिन स्वास्थ के लिए अच्छा भी है लेकिन कुछ चिंताएं इससे भी बड़ी है आज भारत में डायबिटीज हाइपरटेंशन जैसी अनेक लाइश्ट्राइल डिसीज बढ़ती जा रही है कभी कभी तो सुनते हैं परिवार में बारा पंद्रा साल का बच्चा डायबिटीग पेसंट हो गया अपने आज पास देखिए तो आपको अनेक लोग इन से पीडित मिल जाएंगे पहले हम सुनते थे कि पचांच साथ की उम्रों के बाद हाटेटे का खत्रा बढ़ जाता है लेकिन आज कभी कभी खबर आती है तीस साल पैसी साल चालिस साल का नवजवान बेटा बेटी चले गए हाटेटे का रहा है यह स्थिति वाकई बहुत चिंता जनक है लेकिन इन सारी स्थितियों में भी उमीद की एक कीरण भी है अब आप सोचेंगे कि इन बिमारियों के बीच में उमीद की कीरण की बात कैसे कर रहा हूँ मैं स्वभाव से बहुत ही पॉजिटिव थिंकिंग करने वाला इंसान है इसलिए मुझे उसमें से भी कुछ अच्छी चीज़े मैं ढूंके निकालता हूँ साथ जो लाइफ स्टाइल डिसीज हो रही है लाइफ स्टाइल डिस ओर्डर की वेज़े से और लाइफ स्टाइल डिस ओर्डर को हम लाइफ स्टाइल बदल के उसमें बढ़लाव करके उसको ठिक भी कर सकते हैं तमराओं ऐसी बिमारिया है जिने हम अपने डेली रूटीन में छोटे छोटे बढ़लाओ करके अपनी लाइस्टाइल में बढ़लाओ करके उससे हम बच सकते हैं उसको दूर रख सकते हैं इन बढ़लाओं के लिए देश को प्रेरिद करने का नाम ही फीट इन या मूमेंट है और ये कोई सरकारी मूमेंट है सरकार तो एक कटलिक एजन के रूप में इस विशे को आगे बढ़ाएगी लेकिन एक प्रकारते हर परिवार का एजन्डा बनना चाहिए ये हर परिवार की चर्चा का विशे बनना चाहिए अगर व्यापारी हर महिने हिसाब लगाता है कितनी कमाई की शिक्षा मे रूची रखने वाले परिवार में चर्चा करता है बेटों को कितना मार थाया उसी प्रकार से परिवार के अंदर सहज रुप से शारी इक्स्राम, शारी इक व्यायाम, फिजिकल फिट्नेश ये रोज मरा की जिंदिगी के चर्चा के विशे बनने चाहिए और साथियो भारत में ही अचानक इस तरज की जरुवत महसिस हुई वो ऐसा नहीं है समय के साथ ये बडलाओं सिर्फ भारत में ही आ रहा है ऐसा भी नहीं है पूरे विश्व में आज इस तरग के अभ्यानों की जरुवत महसुस की जा रही है अनेक देश अपने हां फिट्नेश के पती एवर देश बढ़ाने के लिए बड़े बड़े अभ्यान चला रहे हैं हमारे पडोस में चीन हिल्दी चाइना 2030 इसको मिशन मोड में काम कर रहा है यहने 2030 तक चाइना का हर नागरी तंदुरस्त हो इसके उन्होंने पुरा टाइम डेवल बनाया है इसी तरह आस्टेलिया अपने नागरीकों की फिजिकल एक्टिविटी बढाने और इनक्तिव यहने आलसीपन जो है कुछ करना धरना नहीं उस स्वभाव को बदलने के लिए उन्होंने लक्षते किया है कि 2030 तक देश के 15 पतिशद नागरीकों को यह आलस से बाहर निकाल करके फिट्नेस के लिए अक्टिव करने के लिए हम काम करेंगा ब्रिटेन में जोर सोर से अभियान चल रहा है कि 2020 तक पांच लाख नए लोग डेली एक्सेसाइज के रूटिन से जुड़ें यह उन्होंने टार्गेट है किया है अमेरिका 2021 तक अपने एक हजार शहरों को फ्री फिट्नेस अभियान से जोड़ने का काम कर रहा है जर्मनी में भी फिट इंस्टिड अफ फैट इसका बड़ा अभियान चल रहा है साथियों मैंने आपको कुछी देशों के नाम गिनाये हैं अनेक देश बहुत पहले से इस पर काम शुरू कर चुके हैं इन सारे देशों में लोग फिट्नेस की जरुद को समझते हैं लेकिन फिर भी उख्योंने अपने हाँ विशेश अभियान शुरू किये है सोची आकिर क्यों क्योंकि सिर्फ कुछ लोगों को फिट रहने से नहीं बलकि पुरे देश के फिट रहने से ही देश का फायदा होगा नया भारत का हर नागरिक फिट रहे अपनी उर्जा बिमारियों के हिलाज में नहीं बलकि खुद को आगे बढ़ाने में अपने परिवार, अपने देश को आगे बढ़ाने में लगाए इस दिशा में हमें आगे बढ़ना होना है साथ्यों, जीवन में जब आप एक लक्ष तै कर लेते हैं तो उस लक्ष के अनुसार ही हमारा जीवन ढलना शुरू हो जाता है जीवन ढल जाता है हमारी आदतें वैसी बन जाती है हमारी दीनचरिया वैसी बन जाती है हमको सुबह 8 बजे उठने की आदत हो लेकिर कभी सुबह 6 बजे जहाज पकड़ना है 6 बजे ट्रेन पकड़नी है तो हम उड़ते ही हैं तैयार होके चलते ही हैं हमने देखा होगा स्टूडंट किसी स्टूडंट ने अगर यह ताय किया कि मुझे दस्वी या बारभी के बॉड में कम से कम इतने परसंद लाने ही हैं तो आपने देखा होगा वो अपने आप अपने खुद में बहुत बड़ा बड़ा लाना शुरू कर देता है अपने लक्ष को हासिल करने की धून में उसका आलस खत्म हो जाता है उसकी सिटिंग कैपसिटी बढ़ जाती है उसका कॉंसेंट्रेशन कैपसिटी बढ़ जाती है वो दोस्तों से समय दीरे तीवी देखना बन कर देता है यह जीवन को धालने लग जाता है क्योंकि मन में लक्ष हो गया कि मुझे करना है इसी तरह कोई अगर अपने जीवन का लक्ष को विल्ट क्रेशन मनाता है तो उसका जीवन भी बदल जाता है वो 24 गंटे अपने रक्ष को प्राप्त करने में जूटा रहता है ऐसे ही जब जीवन में फिटनेस के प्रती एवेर्नेस आती है हेल कॉंशियस ने साती है मन एक बार तै करेक भई मैं बिल्कोल ही कभी ठकूंगा नहीं कभी साथ फुलेगी नहीं चलना पड़ेज़ा चलूंगा दोड़ना पड़ेज़ा दोड़ूंगा चड़ना पड़ेज़ा चलूंगा रुकूंगा नहीं अब देखिए धीरे धीरे ध जिन्चरिया भी बैसी बनना शुरू हो जाती है और फिर ऐसी चीजे जो शरीर को नुक्षान करती है उससे वह व्यक्ति दूर रहता है क्योंकि उसके अंदर एक कॉंसियसनेस है जांगुरूप हो जाता है जैसे वह ड्रग्स की गिरफ में कभी नहीं आएगा उसके लिए कभ भी ड्रग्स कुल नहीं होगी स्ट्राइड स्ट्रेट्मेंट नहीं बनेगी साध्यों स्वामी विवेकर नजी पर कहते थे कि अगर जीवन में परपज हो पूरे पैशन के साथ उसके लिए काम किया जाए तो अच्छा स्वात सुख समरुद्धी उसके बाय प्रोड़क्त क रुप में आपके जीवन में आ जाते हैं अपने जीवन के उद्धेश को हासिल करने के लिए हमारे भीतर एक जलुँम एक इच्छासक्ति एक लगण का होना भी उतना ही जरूरी है जब एक परपच के साथ पैशन के साथ हम काम करते हैं आगे बढ़ते हैं तो सफलता हमारे कदम चुमले के लिए तयार हो जाती है और सफलता पर आपने वो कामाद भी सुनी होगी there is no elevator to success there is no elevator to success you have to take the stairs याने इस कहावत में भी आपको सीरी के कदम चड़ने के लिए कहा गया है स्टैर तो आप तभी चड़ पाएंगे जब फीट होंगे बना लीप बंद हो गई तो सोचेंगे याराज नहीं जाएंगे कौन चौथी मंजिल पे जाएगा खाई और बहनो सफलता और फिटनेस का रिष्टा भी एक दूसरे से जुड़ा हुआ है आज आप कोई भी खेत्र लीजिए अपने आइकॉन्स को देखिए उनकी सकसे स्टोरीज को देखिए चाहे वो स्पोर्स में हो फिल्मों में हो बिजनेस में हो यह सिर्फ संयोग मात्र नहीं है अगर आप उनकी लाइफस्टाइल की बारे में पढ़ेंगे तो पाएंगे कि एक चीज ऐसे हर व्यक्ति में कॉमन है सफल लोगों का कॉमन करेक्टर है फिटनेस पर उनका फोकस फिटनेस पर उनका भरोसा आपने बहुत से डॉक्टरों को भी देखा होगा बहुत पॉपिलर होते हैं और दिनी में दस दस बारा बारा घंटे अनेक पेशन के उप्रेशन करते हैं बहुत से उद्द्यमी सुबह एक मिटिंग एक शहर में करते हैं दूसरी मिटिंग दूसरे चहर में करते हैं उनके चहरे पर शिकन तक नहीं आती उतनी ही अलटनेस के साथ काम करते हैं आप किसी भी प्रोफेशन में हो आपको अपने प्रोफेशन में एफिशेंसी लानी है तो mental और physical fitness बहुत जरूरी है चाहे boardroom हो या फिर bollywood जो fit है वो आस्मान छुता है body fit है तो mind heat है साथियों जब fitness के तरफ हम ध्यान देते हैं हम fitness पर ध्यान देते हुए अपने आपको fit करने की कोशिक करते हैं तो इसमें हमें अपनी body को भी समझने का मोका मिलता है यह हरानी की बात है लेकिन हम अपने शरीर के बारे में अपनी ताकत अपनी कमजोरियों के बारे में बहुत ही कम जानते हैं इसलिए जब हम fitness के अपनी यात्रा पर रिकलते हैं तो अपनी body का बहतर रंग से समझना शुरू करते हैं और मैंने ऐसे कई लोगों को देखा है जिनोंने ऐसे ही अपनी body की शक्ति को जाना है पहचाना है इससे उनका हाथ में भी स्वाज भी बढ़ा है जिससे एक बहतर व्यक्तित्व के निर्मान में उन्हें मदद मिली है साथ योफिट इंडिया अभियान बले ही सरकार ने शुरू किया है लेकिन इसका नेतृत्व आप सभी को ही करना है देश की जनता ही इसे campaign को आगे बढ़ाएगी और सफलता की बुलंदी पर लेज पहुचाएगी मैं अपने नीजी अनुभव से कह सकता हूँ कि इसमें investment zero है zero investment लेकिन return और सिमीत है यहां मंच पर माना समसादन विकाद मंत्री ग्रामे विकाद मंत्री भी है मेरा उनको विशेद आग रहे हैं कि देश के हर गाउं में देश के हर पंचायब में देश के हर स्कूल में यह अभियान पहुंचना चाहिए यह अभ्यान सिर्फ एक मंत्राले का नहीं है सिर्फ सरकार का नहीं है यह सरकार चाहिए केंद्र की हो, राज्य की हो, नगरपाली का हो, पंचायत हो कोई भी दल हो, कोई भी विचारदारा हो फिटनेस के समझ में किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए पुरा देज हर परिवार इस पर बल देए अभी हमने कारिकम में देखा हमारे हाँ फिट्डेश के साथ भीरता का अग्मी महत्मा है लेकिन दुर्भाजे से सिमीद सोच के कारण पुर्णा सोच के अभाव के कारण हमने हमारे परंपराओं से ऐसी गाड़ी डिरेल कर दी है जैसे कभी हमारे हाँ जो साथ सतर असी साथ के लोग के उमर होंगे जब वो स्कूल में पढ़ते थे तो तव तलवार का तव पढ़ाया जाता था तव तलवार का तव बाद में कुछ बुद्धिमान लोगों ने विबात खड़ा किया सिमित सोच का परणान था कि वे तलवार बच्चों को पढ़ाने से उसके अंदर हिंसक मनोवर्ति आती हैं तो क्या करें तो तलवार को निकाल दो तो तर्बुज का तप पढ़ाओ याने हमने किस प्रकार से मनोवज्ञानिक गुरुप से भी हमारी इन महान परंपराओं से वीलता को भी सारी शामर्थ को भी फिट्नेस को भी बहुत गहरी छोट पहुंचाई और इसलिए मैं चाहूँगा अब हर प्रकार से हम फिट्नेस को एक उत्सव के रुप में जीवन के हिस्से के रुप में परिवार के सफलता के जितने मी मानक हो उसमें फिट्नेस भी परिवार की सफलता का मानक होना चाहिए व्यक्ति के जीवन की सफलताओं में भी फिटनेस उसका एक मानक होना चाहिए अगर इन भावों को लेकर करके हम चलते हैं और राज सरकारे हो मैं उनको भी कहूंगा कि फिट इंडिया मुमेंट को जादा से जादा विस्तार देने इसे देश के दूर दराज वाले खेत्रों में पहुंचाने के लिए हर कोई आगे आए अपने स्कूलों में अपने कारलों में अपने राज के लोगों में फिटनेस के प्रदी जागरूपता बढ़ा कर उनके लिए आवश्यक समसाधन जुटा कर हमें जादा से जादा लोगों को देली अपना कुछ समय फिटनेस को देने के लिए प्रेजित करना होगा स्वस्त वेक्ति, स्वस्त परिवार और स्वस्त समय यही नए भारत को स्रेश्ट भारत बनाने का रास्ता है जैसे आपने स्वस्त भारत ब्यान को अपने जीवन का हिस्सा बनाया है उसी तरह थीट इंडिया मुमेंट को भी अपने जीवन का हिस्सा बनाना है आएए आप आजे संकल बले यह प्रतिज्या लें कि आप खुद भी फिट रहेंगे अपने परिवार मित्रों पडोसियों और जिनको भी आप जानते हैं उन सभी को फिट रहने के लिए प्रोसाहित करेंगे मैं फिट तो इंडिया फिट इसी एक आग्रह के साथ एक बार फिर इस अभ्यान के लिए देश वासियों को मेरी अनेक अनेक शुबकावना हैं और समाज के हर तबके में नेत्रुत्व करने वारे लोगों से मेरा आग्रह है कि आप आगे आईए इस मूमेंट को बल दीजिए समाज के स्वस्त होने में आप भी हिस्तेदार बनिये इसी एक अपिक्षा के साथ अनेक अनेक शुबकावनाओं के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद